कि अज़िए स्टूडेंट्स कि के के सीपीजी कोलेज की ओनलाइन क्लासिज में आपका स्वागत है कि कला मारा जावा के अंदर टैकेजिस वाला टोपिक चल रहा हूं और हमने एक बैसिक इंट्रोड़क्शन देखा था कि वी पैकेज क्या होता है जिसमें हमने जाना था कि जितनी भी सेम टाइप की क्लासिज और सेम टाइप के जो इंटर्फेसिस होते हैं उनका हम क्या कर लेते हैं ग्रूप बना लेते हैं और सिमिलर टाइपस ओफ ग्लासिज और सिमिलर टाइपस ओफ इंटर्फेसिज तो आज हम कल आपने ये भी देखा था कि पैकेजज कितने टाइपस के होते हैं तो कल आपने ये देखा था कि वी कर देखा था कि वी ये क्लासिफाइव न पैकेजज इन्टु टू गटेगरी एंट पैकेज फिरस्ट वन इस इन बिल्ट पैकेज़ विच इस अल्स नोन आज system package, which is also known as predefined packages, library packages, and second one is user-defined packages. उसके बाद मैं हमने डिसक्स किया था कि ये जो built-in package ये in-built package जो हम बोल रहे हैं, जिसको हम system package बोल रहे हैं या जिसको हम predefined package बोल रहे हैं, इसको हम प्रीडिफाइन पकेज बोल रहे हैं, इसको हमने कई category में डिवाइड किया था, जैसे कि java.lang, java.awt, java.applet, java.net, इस तरीके से हमने क्या की इसकी, कई category बनाई थी, इसको हम बनाई थी, विश्ण फोल रहे हैं, तो आप इम्पोर्ट स्टेटमेंट का युज करना प्रीडा हैं. तो कि अधर कि अधर सब्सक्राइब कि अधर को नाम का जो पैकेज एप से अधर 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 आपके बी और एक लास और प्रिय को अधर अधर एप अधर को अधर है इसके अंदरे प्रेग थानियर प्रेगे अधर नाद सेस्ट इस बहुते हैं हुआँ बनाव के शिकितने ईप्री क्लास्ट नो सहोगी कुछी आपको अघ़ दियो तुझा अधर चुछ नादेखे विगें अवाटी से जी आपको उले विधा लिग होगे कि अब आपके प्रोग्राइटू की क्लास E जो है वो अब लेबल हो गई यह बात क्लियर है या नहीं है यह सब्सक्राइट कि इतना जानने के बाद में अब हम एक जो आपके इस तरीके से आपके इस तरीके से वावार डोट लेंग हो गई है इसी तरीके से जावार तो यह जो यह जो इसरी के तेगरिया यूजर पाहिशे है अगर आपना पर्टेस प्रियेट करना है तो आपना प्रियेट करने लिए तो सबसे पहले आपको सबसे पहले आपको पैकेज की वड का यूज करना पड़ेगा मैं यापर step लिग देता हूं, how to create your own package, step 1 use एकेज की वड का यूज करना पड़ेगा बड़ेगा, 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 की एक काम करें जिस नाम का पेक्स क्रेट कर देँ गार मतलब कि तो इस फोल्डर के अधर करो पास लिकसर क्या पर अधर स्पैस करने है कि अपनी क्लास क्या करनी है इस दिफाइन करनी है पपलिक कीवर का यूज़ करते हुए आपको अपनी क्लास डिफाइन करनी है तो किस तरीके से डिफाइन करोगे अब देखो मैं इसको क्म्प्लीट लेकिते था उज़े से सपोस्गरो अपने सबसे पहले पैकेज मनाया पैकेज पैक वन सेमी गोलन ठीक है अब आप इसके अंदर अपनी क्लास बना रहे हो पपलिक क्लास सपोस्गरो मैंने ए नाम की क्लास बनाई इस तरीके से क्लास बना लिए अब इसके अंदर मुझे बैठर लेना तो वह भी क्या लेरा पड़ेगा पड़ेगा पब्लीक जैसे मैंने लिया पब्लीक वोई डेमो में मैं मैंसेज दे थे इसके अंदर मैंने डेमो क्लास ये 抹ोष डेकस्ट्रिक फेक़ किस्ट्ट्टD अब लिग ऑई अपा लोग आप तो पिदे लिए इस तरी किसे ने अपनें पर प्रेक्स अपनेक्षाइब है अब अबसक्न से बीटियों से वेला से जिए इसका मतलब इस जो में एक लाग शुरुळ नहीं है इसका मतलब यह जो में करना है एक order करना है एक और बेडर करना है लाटर कुछ आपको एक फोल्र रियेट करना के नांसे इस के नाम से आपको पैकमन नाम से एक फोल्डर के अनदर आपने आपको प्रोगा है इसको आपने को कि एक डॉट जाओ प्रोगा आपको टो आपके डॉट जाओ आपको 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 000 आपBeat चाहए आपको आपको फार चाहा शू करों जाओको विए अभी एडिदो कि अभी फोर्ड कानदे और रिटॉट देवल्में अभाई व्हां के आप प्रेय व्हां से जहां जो डिए की अभाई को अवांद में अपय अवांद में जा स्वक्वाई ने का दोर्ग को एवां बाई करना चाहों के जाहाएं अब अब अगली स्टेल, अब अगली स्टेल, आपके अगली स्टेल, आपके अगली स्टेल Опाना अब अगला का Bus अरुधि औरॉल था कुष्याने, क्विटर, अब का का मता? मैं स्टेल हैं, अब अगला का न की आख हुए हुए है.. कि इंपोर्ट पेक्वर्ट नोट कि एक लास का अबजेक्ट बनाकर कि उसके फीचर को क्या कर सकता हूं एकस्स एक बजाए कर आफनी जो बनाया किस नाम से बनाया आपने नाम से बाद नाम से बाद कर दो इस वाहर यह पर नम का अब है नाम के फोल्डर के बाहर नाम के फोल्डर के बाहर है यहां पहला है जावा फिलकर क्या है वे गता एक्सस सब्सक्राइब। इसका मैं जैसे नाम चेंज कर देजा हूँ क्या दो जाओ अपर ये लिए तो इसे नौर्मली अपने रिजल्ट पनाते हूँ इसको और राइट करें मैं तो सेडी दीकलासین वे करें जासी है горओगी है करेकल असे निblesट करेंग ये उन असे देन器 करें ये लिए आपकी ये आपको क्यों पाये कित holiness पॉन एween इसको पेकेज के अंदर सेव क्यों नहीं करते हैं इसको डिटेल से डिस्क्स करेंगी यह तो बैसिक है इसके अंदर ही निखएन के पेकेज के पैकेज के अंदर मैंने सिर्फ आपको पैकेज बनाना श्ρχया है कि किस तरीके से हम पेकेज करते हैं है एक डेमो हैं पैकेज का यह पहले अपने डेमो तो समझ में आ जाया है एक deeper वो डिसकस करेगी इसको आना कई चीज़े हैं पैकेज के अंदर सिर्फ इतना ही नहीं है और भी कई चीज़े इतना समझ में आया या नहीं आया पहले तो इतना समझ में आना जरूरी है जब आपके इतना समझ में आएगा तभी तो आगे समझ में आएगा मीरा समझ में आया है आपके मीरा पैकेस क्लियर है यह सो नो समझ में आये तब ही बोलना नहीं तो नो बोल देना मीरा आपको आवाज आ रही है मेरी क्या बाद मीरा तो आवाज नहीं जारी है रिदेस आपको आवाज आ रही है रिदेस आवाज आवाज आ रही है ओके सीखर कह रहा है मेरे समझ में नहीं है या सीखर सीखर आपकी एंट्री कितने बज़े होगी है यहां पर इस क्लास में आपकी रिपीट कर देता हूं एक बार दुबारा से आप ध्यांद से सुनें देखो सबसे पहले तो यह है कि भी पैकेज को क्रियेट किस तरीके से करते हैं सबसे पहले तो हम यह देखेंगे कि पैकेज को किस तरीके से क्रियेट किया जाएगा तो पैकेज को क्रियेट करने के लिए मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले जब भी पहली स्टेप होगी वो क्या होगी की आपको package create करना पड़ेगा package create करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा package keyword का use करना है सबसे पहला काम यह है सबसे पहली लाइन आपको यह लिखनी पड़ेगी package keyword का use करेंगे और जैसे सपोज करो कि मैं एक package और बना रहा हूँ pack 2 नाम से इस बार मैं package किस नाम से बना रहा हूँ pack 2 नाम से बना रहा हूँ तो मैंने package बनाया package keyword का use किया और नाम लिग दिया pack 2 और semicolon और फिर मैंने क्या बनाई एक क्लास बना ली ठीक है फिर मैंने क्या बनाई एक क्लास बनाई सपोस्पोस ग्रो मैंने A नाम की एक क्लास बनाई है और किस package के अंदर बना रहा हूं है पैक्टू के अंदर और यही method जब भी package के अंदर class बनाओगी तो उसको क्या रखना है पब्लिक रखना है अभी और जब public class बनाओगी तो उसके अंदर आपने क्या बना रखा है एक demo नाम का method बना रखा है उसको भी क्या कर देना है पब्लिक करना है इसका मतलब आपने एक class बनाई है उसके अंदर एक method लिया डेमो नाम का जो ये message प्रिंट करेगा ठीक है और ये पूरी class में ने जिस package के अंदर लिया उस package का नाम क्या है pack2 अब बात रही कि भी आपने pack2 नाम का package बनाया उसके अंदर और A नाम की class ले ली तो एक तरीके से आप ये समझायो कि मैं pack2 नाम का एक folder बना रहा हूँ जिसके अदर मैं क्या ले रहा हूँ ए नाम की class ले रहा हूँ अब आपको जब आप इस program को save करोगे तो किस नाम से करना आपको d के अंदर d के अंदर java underscore program नाम का folder वहां से आप अपने program को execute करवा रहे हो तो सबसे पहले तो अपने क्या करेंगे इसको save करेंगे save कहां पर करेंगे आप यहां पर अपने program save कर रहे हो normally d के अंदर java underscore program नाम के folder के अंदर तो D के अंदर Jawa underscore program नाम का folder है वहाँ पर पर क्या करोगे एक folder बना से किस नाम से पैक्ट्टू नाम से क्यों बना रहे हैं तो आता फ्ल्ट्टीनाम का पर पर फेक्टू नाम का के लो आपकर क्लास का नाम है अपकर आगे अपने अब मैं यहां से save all file करके यहां पर लिख दूँगा b.java class का नाम भी मुझे क्या लिए नाम है क्या a.java से save यह मैं सबसे पहले pack पूर जाँ मुझे यहां के अंदर java underscore program java program के अंदर मैंने pack2 नाम का फोल्डर बना लिया यहां से all file करते हुए a.java file जो save हो तो मुझे इस क्या कर्वाना है compile करते हैं cls use करिए एक पहले मैं d.java underscore program folder के अंदर आ गया आपकी यह a.java package के अंदर pack2 के अंदर तो run कर compile करवाएंगे सबसे पहले इसको क्या करवाना है compile करवाना है बना तो लिया program pack2 folder के अंदर save भी कर दिया compile करवाने के लिए क्या करेंगे अब pack2 folder कहा था java underscore program में तो d के अंदर java underscore program में गया अब इसको compile करवाएंगे java c normally अबने compile कैसे करवाते है a.java लेकिन ये a.java किसके अंदर पड़ी है pack2 folder के अंदर को मैं लिखूँगा pack2 और फिर slash java c pack2 slash a.java इसका अ.java जिस package के अंदर पड़ी है वहाँ से आप प्रोग्राम को compile होगे जैसे प्रोग्राम बड़ा तो pack2 नाम के folder के अंदर जो java underscore program में है pack2 नाम के folder के अंदर a.class बन जाएगी package पाएक्साँ चाहँए इस pack2 मतलब इस a class को यूज़ करने के लिए मुझे किसको एक्साँ पड़ेगा pack2 package अपड़ेगा तो अब मैंने दूसरा program बनाया कि how to access the package तो सबसे पहले किसी package को एक्साँ करने के लिए क्या करना पड़ेगा import keyword का यूज़ करना पड़ेगा और फिर मैंने देखूँ यहां पर क्या लिखा pack2.a इसका मतलब pack2 नाम के package के अंदर जो a नाम की class अब अक्साँ है तो मैंने एक कास बना लिए जिसर में लिया अब जब मैंने pack2.a लिखा तो pack2 package की a नाम की class आपके program में available होगी तो अब आप किसी भी class को access करने के लिए उसका object बना सकते हो क्यों बना पा रहा हूँ क्योंकि यहां पर a class अब available है इक बोड यूज़ कर लिया तो a class का object बनाया और फिर इस थूए अब इस प्रोग्राम पर save करना है जहां पर मैंने pack2 folder बनाया है उसके बाहर save करना है तो मैंने class का name result लेयर का है तो pack2 नाम का folder जहां हम बनाया है उसके बाहर प्रोड यह pack2 folder है यह java underscore program folder है तो पैक यह बहार यहां पर क्या करना है प्रोग्राम को result.dava से करने आप पर यहां पर आप पर आप को क्या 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 है करें जाएं तो इस तरीक के सब्सक्राइब करें इसको एक्सफ कर सकते हैं इसका डिटेल डिस्क्रिप्शन है वह हम अगली क्लास में डिसकस करेंगे आप अपनी क्लास को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें शेयर करें जब भी आपका वीडियो डाला जाएं तो उसको अच्छ जे बसे हो